spiderman के पास कमाल की superpowers है। चलो साइंटिफिकली देखते हैं ये पावर्स कितनी अच्छी है। spiderman का जेनेटिक बदलाव होने के लिए उसे जिस मकड़ी ने काटा, उसके रेट्रोवायरस शरीर में रिलीज़ करना ज़रूरी है। रेट्रोवायरस में जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है जो डीएनए सेल में पहुंचाई जाती है। फिर वो सेल नए डीएनए के साथ विशिष्ट कार्य करते हैं और प्रोटीन बनाता है। लेकिन इस रेट्रोवायरस का हर सेल तक पहुंचना और नए विभिन्न कार्य के लिए कोड करने की क्षमता होना ज़रूरी है। ये थेरोटिकली तो पॉसिबल है, इसका असली रिजल्ट देखने में बड़ा मज़ा आएगा। silk steel की तुलना में काफ़ी मजबूत है और काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल भी। मकड़ी का जाला जो किसी बाल के टुकड़े के वन टेंथ साइज़ का है, वो पंद्रह मील से उड़ने वाली मक्खी को पकड़ सकता है। और ये बात मानो या ना मानो, एक इंच डायमीटर वाला मकड़ी का जाला एक फाइटर जेट तक रोक सकता है। स्ट्रेंथ, कुछ मकड़ियाँ अपने से पचास गुना भारी वजन तक उठा सकते हैं। उनकी मसल स्ट्रेंथ उनके साइज़ से रिलेटेड है। अपने बाइसेप को ले लो। एक्सरसाइज करने पर वो ऊंचाई और चौड़ाई से बढ़ते हैं और ना कि लंबाई से। उसी प्रकार किसी जंतु की ताकत बढ़ती है बाई स्क्वायर, यानी कि दो के स्केल फैक्टर से। जब कोई जंतु बड़ा होता है, उनकी वॉल्यूम भी ऊंचाई, चौड़ाई और लंबाई से बढ़ती है, क्यूब या फिर तीन के फैक्टर के साथ। इससे टू टू थ्री का रेशियो बनता है, मतलब जितना बड़ा जीव उतनी छोटी उसकी ताकत। लेकिन spiderman इंसान के शेप और साइज़ का है, तो रेट्रोवायरस को और ज़्यादा एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन बनाना पड़ेगा। ये प्रोटीन मसल्स की संकुचन यानी कॉन्ट्रैक्शन क्षमता पर असर करते हैं, जिससे इंसान और मजबूत और ताकतवर बनता है। मकड़ी के लिए दीवारों पर चढ़ना तो खेल है। उनके पैरों पर छोटे छोटे हेयर्स होते हैं और इन हेयर्स पर अनगिनत छोटे छोटे ट्रायंगुलर एंड्स होते हैं। वो नैनोमीटर सरफेस तक पकड़ते हैं। इस कारण इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्रिएट होता है, जिससे वो अपनी वजन की 170 गुना ताकत से दीवार पर चिपके रहते हैं। इस सुपर पावर के लिए spiderman के हाथ पैर बालों से भरे होना ज़रूरी है, लेकिन उससे शायद उसकी आइटम अट्रैक्ट ना हो। और आखिर में spidey sense. Spiderman hairs vibrations और air pressure के मामले में काफ़ी सेंसिटिव होते हैं। वो बदलाव बहुत जल्दी पकड़ लेते हैं। इसका मतलब है spiderman अपनी करीबी चीज़ों की हलचल जल्दी भाप सकता है, लेकिन दूर की चीज़ों की नहीं। कोई सवाल पूछना चाहते हो तो कमेंट्स में लिख दो और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.